इन्वायरमेंटल स्टडीज़ या पर्यावरण अध्ययन की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। आपने थर्ड क्लास की ईवीएस की बुक लुकिंग अराउंड या आसपास के पार्ट टू यानी भाग दो में जाना है कि जानवरों के चलने का ढंग अलग-अलग होता है। कुछ जानवर उड़ते हैं, कुछ रेंगते हैं, कुछ चलते हैं और कुछ के पंख होते हैं, कुछ के पैर और कुछ के पूंछ भी होती है। अब आप इन एनिमल्स को पहचान सकते हैं। थर्ड क्लास की ईवीएस की बुक लुकिंग राउंड या आसपास के lesson one Poonam's day out या डाल-डाल पर ताल-ताल पर के भाग तीन या पार्ट थ्री में जानेंगे एनिमल्स के बारे में कुछ और बातें। तो चलो शुरू करें। इसके लिए आप अपनी थर्ड क्लास की ईवीएस की बुक लुकिंग राउंड या आसपास का पेज नंबर फोर यानी चार ओपन करें, खोलें। Look at the pictures given below. नीचे दिए गए चित्रों को देखो। Colour the animals that do not live in your house. इनमें से जो जानवर तुम्हारे घर में नहीं रहते उनमें रंग भरो। तो चलो करते हैं ये मज़ेदार एक्टिविटी। आप इस पेज को अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। यदि आपके पास बुक या किताब है तो उसे आप खोल लें। तो चलें इस पिक्चर को देखते हैं। इसमें सबसे पहले देखें ऊपर ये क्या है, हॉर्स यानी घोड़ा।
घोड़ा
बहुत सारे रंगों का होता है। आपकी स्क्रीन पर ये जो दिख रहा है ये वाइट कलर का हॉर्स है। तो ये हॉर्स घर में रहता है या नहीं, सोचें जरा। आपके घर में हॉर्स को पाला गया है या नहीं? यदि नहीं पाला गया है तो आप इसे कलर करेंगे। आप समझ गए हैं ना, जो जानवर या जो एनिमल्स आपने घर में नहीं पाल रखे हैं या आपके घर में नहीं रहते हैं उनको क्या करना है, कलर, उनमें क्या करना है, रंग भरना है आपने। तो नेक्स्ट देखें, ये है डॉग यानी कुत्ता। डॉग्स अलग-अलग कलर्स के होते हैं और ये घरों में पाले जाते हैं, तो आप इस पर कलर नहीं करेंगे। डॉग के आगे पहचाने क्या है, हेन यानी मुर्गी। यदि आपने अपने घर में मुर्गी पाल रखी है तो आप इस पर कलर नहीं करेंगे और यदि नहीं पाली है तो इस पर कलर करेंगे।
आपकी स्क्रीन पर दो कलर की हैंड्स दिखाई गई हैं। आप इनमें से कोई भी कलर कर सकते हैं। हैंड के नीचे क्या है? कैट यानी बिल्ली। तो बिल्ली घरों में रहती है, आप इसको कलर नहीं करेंगे। कैट के साथ देखें क्या है? फ्लाइंग बर्ड या उड़ता हुआ पक्षी। तो बर्ड्स या पक्षी घरों में नहीं रहते हैं, आकाश में उड़ते हैं, तो आप इस पर कलर करेंगे। जरा हॉर्स या घोड़े के मुंह के नीचे देखें क्या है? ये कॉकरोच लग रहा है। कॉकरोच को हम घरों में पालते नहीं, पर ये अपने आप ही घरों में रहते हैं, तो आप इस पर कलर नहीं करेंगे। कॉकरोच से नीचे आप इसको पहचानते हैं, ये है लिजर्ड यानी छिपकली। ये भी घरों में रहती है, इसलिए आप इस पर भी कलर नहीं करेंगे। लिजर्ड या छिपकली के साथ क्या है? रैट। ये भी घरों में होता है, रहता है, इस पर भी कलर नहीं करेंगे। रैट के नीचे कोई इंसेक्ट या बी मधुमक्खी लग रही है, ये घरों में नहीं रहते हैं, तो आप इस पर कलर करेंगे। इसके नीचे है फिश यानी मछली। ये घर में नहीं रहती, ये पानी में रहती है, तो आप इस पर कलर करोगे। फिश के साथ आपने इसको पहचान लिया होगा, ये है एलिफेंट। एलिफेंट भी घरों में नहीं रहता है, तो आप इस पर भी कलर करेंगे। नीचे साइड में है डक यानी बत्तख, ये भी घरों में नहीं रहती है, तो आप इस पर भी कलर या रंग करेंगे। इन एनिमल्स को आप अपनी बुक या फिर अपनी कॉपी में बनाकर कलर करके उसकी एक सुंदर सी पिक खींचकर अपने क्लास टीचर को व्हाट्सएप ग्रुप में सेंड करें। Here are some incomplete pictures of animals. यहाँ कुछ जानवरों के अधूरे चित्र हैं। Complete them and write their names below. इन्हें पूरा करो और इनके नाम नीचे लिखो। सबसे पहले आप इनको पहचानो, उसके बाद अपनी कॉपी पर इनकी पिक्चर ड्रॉ करना। सबसे पहले आपको कौन लग रहा है ये? ये डॉग यानी कुत्ता। और दूसरी पिक्चर में आप इसको पहचान गए हैं, ये है फिश यानी मछली। तीसरी में ये जो अनकम्प्लीट पिक्चर है, ये है कॉकरोच की। आपकी स्क्रीन पर इनकी कंप्लीट पिक्चर्स दिखाई जा रही हैं। आप इनकी मदद से डॉग, फिश और कॉकरोच की पिक्चर को पूरा करना। Who am आई, मैं कौन हूँ? Find my name in the crossword and put a circle around it. वर्ग पहेली में मेरा नाम ढूंढो और उन पर घेरा लगाओ। One example has been given. एक उदाहरण दिया है। आपने ये एक्टिविटी रेमडियल टीचिंग में भी की है। चलो आप इसे एक बार फिर से करें। Banana is what I love eating. I spend my time jumping and leaping. छत पर बैठकर केला खाऊं, इधर उधर मैं कूद लगाऊं। इसको पहले से ही हाईलाइट किया गया है, दिखाया गया है। यह है मंकी यानी बंदर। On the walls webs I weave where insects stick and can not leave. दीवारों पर जाल बनाऊं जिसमें कीड़ों को फंसाऊं। तो आप जानते हैं ये स्पाइडर या मकड़ी होती है और इस वर्ग पहेली में लास्ट रो में S P I D E R को राउंड करें और हिंदी की बुक में नीचे से दूसरी लाइन म क ड़ी को राउंड लगाएं। I remain awake the whole night and go to sleep in broad daylight. जाग जाग कर रात बिताऊं, दिन निकले तो मैं सो जाऊं। तो आप जानते हैं ये ऑल ओ डब्ल्यू एल या उल्लू होता है। पहली रो को देखें, आपको जहां जे नज़र आ रहा है उसके आगे क्या है, ओ डब्ल्यू एल, इसे राउंड करें। हिंदी की किताब में चौथी लाइन में ध्यान से देखें, ऊ और ल आधा लू, उल्लू। आप इसे गोला लगाएं। Croak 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 is my sound in water और on land I am found. टर टर्की रट लगाऊं, फुदक फुदक पानी में जाऊं। आप इसे पहचान गए होंगे, ये होता है मेंढक या फ्रॉग। फोर्थ रो में देखें, डी टी के बाद है एफ आर ओ जी, ये बना फ्रॉग, इस पर राउंड लगाएं। हिंदी की बुक में दूसरी लाइन में र, व के बाद है मे, ड़, क, मेंढक, तो इसे गोला लगाएं। I appear after rainfall, have no feet so I crawl. बारिश के बाद नज़र में आऊं, पाम नहीं पर रेंगता जाऊं। तो ये होता है स्नेल यानी घोंघा इंग्लिश की बुक में, और हिंदी की बुक में दिया है केंचुआ। स्नेल इंग्लिश की बुक में नीचे से सेकंड रो देखें ध्यान से, एम के बाद S N A I L, इसके ऊपर राउंड लगाएं। हिंदी की किताब में सबसे नीचे वाली लाइन में दे रखा है केंचुआ, केंचुआ, तो आप इसके ऊपर गोला लगाएं। Slow and steady is my pace, I always win when there is a race. धीमी चाल से चलता जाऊं, दौड़ में फिर भी मैं जीत पाऊं। तो ये क्या होता है? ये होता है टॉर्टोइस यानी कछुआ। ये इंग्लिश की बुक में जरा ध्यान से देखें, सेकंड कॉलम में या फर्स्ट रो पहली लाइन एक्स के बाद टी, नीचे को देखेंगे O R T O I S E, नीचे तक पूरी दूसरा कॉलम पूरा इसके ऊपर राउंड लगाएं। और हिंदी की किताब में आप देखेंगे पहली ही लाइन में द के बाद है क शु आ, कछुआ, तो इसे गोला लगाएं। आपने इस वीडियो में डिफरेंट एनिमल्स या अलग-अलग जानवरों के बारे में जानकारी प्राप्त की। आप इस वीडियो को बार-बार देखकर सीखें, लर्न करें। इस वर्क पहेली को अपनी कॉपी पर बनाकर कंप्लीट करें और अपने क्लास टीचर को व्हाट्सएप ग्रुप में सेंड करें। इस वीडियो में इतना ही। अगली जानकारी थर्ड क्लास के लेसन वन के पार्ट फोर में आपको दी जाएगी। Have a nice day.